Hello everyone, welcome to MYUPSC। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का महत्वपूर्ण विषय जिस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं, हेलमंद नदी विवाद। हेलमंद नदी विवाद, Helmand River Dispute क्या है? हेलमंद नदी से जल संसाधनों के वितरण को लेकर ईरान और अफगानिस्तान के बीच लंबे समय से विवाद चल रहा है। सीमा पर ईरानी और तालिबान सैनिकों के बीच संघर्ष सहित हालिया घटनाओं ने दोनों देशों के बीच तनाव को और बढ़ा दिया है। हेलमंद नदी का महत्व क्या है? हेलमंद नदी अफगानिस्तान और ईरान दोनों के लिए एक महत्वपूर्ण जल स्रोत के रूप में कार्य करती है। इस क्षेत्र में कृषि, आजीविका और पारिस्थितिक तंत्र का समर्थन करती है। HINDU KUSH पर्वत श्रृंखला, HINDU KUSH माउंटेन रेंज में काबुल के पास से निकलकर यह नदी हमुन झील लेक हमुन में गिरने से पहले लगभग 1150 किलोमीटर तक बहती है। नदी के पानी के आवंटन को विनियमित करने के लिए ईरान और अफगानिस्तान ने 1973 में हेलमंद नदी संधि पर हस्ताक्षर किए। हालांकि समझौते को पूरी तरह से लागू नहीं किया गया था, जिसके चलते असहमति और तनाव जारी रहा। ईरान ने अफगानिस्तान पर अपने जल अधिकारों का उल्लंघन करने का आरोप लगाया है, यह दावा करते हुए कि उसे संधि में तय की गई राशि से काफी कम पानी मिलता है। दूसरी ओर अफगानिस्तान नदी के पानी की मात्रा में कमी का श्रेय कम वर्षा जैसे जलवायु संबंधी कारकों को देता है। ईरान और तालिबान के बीच जटिल संबंध है। तेहरान ने 2021 में काबुल पर कब्जा करने से पहले तालिबान के साथ अच्छे संबंध बनाए थे। सीमा पर होने वाली घटनाओं ने उनकी बातचीत को तनावपूर्ण बना दिया है। जल अधिकारों से संबंधित समझौतों का सम्मान करने में तालिबान की अनिच्छा ने तनाव को और बढ़ा दिया है। Please like, share and subscribe. Thank you.